नमस्कार, मैं आर एस रोहिला आज आपको लीलियम की कल्टीवेशन जो कि कोकोपीट में की जाती है, उसकी अपडेट दिखाऊंगा। ये देखिए, ये आपके सामने लीलियम की कल्टीवेशन कोकोपीट में की हुई है। इसका रिजल्ट आप अपनी आँखों से देखिए कि जो फ्लावर है उसकी हाइट कम से कम एक मीटर तक आई हुई है और स्टिक भी हेल्दी है, काफ़ी डेंस कल्टीवेशन है और जो नंबर ऑफ फ्लावर्स हैं वो भी इसमें पाँच से सात आए हुए हैं और काफ़ी हेल्दी फ्लावर्स हैं। मतलब कहने का ये है कि जब भी आप लीलियम की कल्टीवेशन करें तो इसको कोकोपीट में ही कीजिए और काफ़ी लेट तक आप इसकी कल्टीवेशन कर सकते हैं। खाली मई और जून का महीना ऐसा बचता है जिसमें आप प्लांटिंग नहीं कर सकते, वरना जो मार्च के महीने में ये देखिए, ये बिल्कुल क्लियर दिखाया हुआ है कि आ, आप इसकी कल्टीवेशन थैलियों में, एक थैली में चार बल्ब रख के कर सकते हैं और कोई डिजीज भी नहीं होती है और बहुत ही अच्छी फसल, हाइट पूरी आती है, जिससे ताकि आपको जब भी कभी मार्केट में बेचेंगे तो उसका बहुत अच्छा रेट मिल जाता है। बिल्कुल यूनिफॉर्म ग्रोथ है, आप देखिए ये ग्रोथ भी बिल्कुल एक जैसी है, कोई छोटा और बड़ा नहीं है। कोई कोई फ्लावर इसमें अभी कलर देने लगे हैं। हाइट देखिए आप इसकी, एक से सवा मीटर तक की हाइट होती है और उतना ही मार्केट में काफ़ी अच्छा माना जाता है। जब भी आप इसे बेचने जाएंगे, स्टिक की हेल्थ देखिए, थिकनेस देखिए, बहुत ही अच्छी फसल आती है कोकोपीट में और बहुत ही नरम रहती है कोकोपीट, इसलिए जड़ें भी बहुत जल्दी भागती हैं। एक्सेस वाटरिंग भी फील नहीं करता है पौधा और काफ़ी लेट तक आप फसल ले सकते हैं।
देखिए, ये मई का महीना है और मई में फसल आई हुई है, जो कि मार्च की प्लांटिंग थी। दो महीने में फसल निकल कर आ जाती है और आप इसको सॉइल की तरह ना यूज़ करके आप बार बार प्लांटिंग कर सकते हैं इसी कोकोपीट के अंदर। और फर्टिलाइज़र्स जो हैं वो N P K soluble with micro nutrient आप एक ग्राम पर लीटर ऑफ वाटर सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं ताकि इसकी ग्रोथ मेंटेन रहे और फ्लावर का कलर भी बहुत अच्छा आए। आप इसको यूनिफॉर्मिटी देख सकते हैं, बिल्कुल क्लियर, इसकी ग्रोथ भी बहुत मजबूत और डेंस प्लांटिंग है। देखिए, सॉइल की तरह नहीं है कि आप एक बार लगाएं और फिर बाद में दोबारा से ना लगा सकें उसी जगह के ऊपर, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स की कमी आने लगती है। ये देखिए, फ्लावर अब कलर देने लगे हैं और इसकी जो हार्वेस्टिंग है वो भी एक महीना एक महीने तक चलती है। जो भी फ्लावर आपका हल्का कलर देने लगे, क्लोज रहे, बंद रहे, तो आप इसको नीचे से कोकोपीट के नज़दीक से काट सकते हैं और फिर मार्केट में इसे भेज सकते हैं। ये देखिए, ये ऊपर नेट लगा रखा है ताकि हल्की छाया बनी रहती है इसी की। थर्टी परसेंट का नेट है, इससे इतनी छाया बनी रहती है कि ये ग्रोथ पूरी ले। एक्सेस जो हीट है सन की वो भी रुक जाती है और एक बहुत अच्छा फ्लावर बढ़िया कलर देने वाला आपको मिलेगा। तो इस तरह की कल्टीवेशन आप इसी जगह के ऊपर बार-बार कर सकते हैं और कोकोपीट में बहुत अच्छी ग्रोथ भी ले सकते हैं। तो।